पेपरली केस की तो इस केस को लेकर कल एडी ने बड़ी कारवाई की आपने देखा तस्वीरे लगतार हमने आप तक पहुँचाई कि कई नेताओं के घर छापे मारी की गई है इसमें सबसे बड़ा नाम रहा प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंग रोटासरा का दूसरे नंबर पड़ थे ओंप्रकाश उडला और इस कारवाई के बाद के तस्वीरे सामने आई जिसमें ओप्रकाश उडला रोते हुए नजर आ रहे हैं कॉंग्रेस की ओड़ से जारी हुई प्रतियाश्यू के दूसरी लिस्ट में उडला का नाम भी शामिल है इडी ने दौसरा में उनके ठीकानों पर चापे मारी की इस चापे मारी में क्या मिला इसके अधिकारिक जानकारी तो अभी सामने नहीं आई है लेकिन इस चापे मारी के बाद उडला का एक वीडियो जरूर सामने आया इसमें वो फूट फूट का रो रहे हैं यह वीडियो पर सोचल मीडिया पर लगतार वारल हो रहा है तो एडी की रेट के बाद फूट फूट का रोए ओम प्रकाश हुडला जिन्हें कॉंग्रेस पार्टी ने टिकेट दिया है तो मुखेवंतर अशुक ग्यालोत के ओर से बयान भी दिया गया था जब प्रेस कॉंफरेंस उनकी ओर से बुलाई गई थी कि हमने हुडला को टिकेट दिया इसलिए हुडला पर ही कारवाई हुई है तो एडी के रेट के बाद फूट फूट का रोते हुए उंप्रकाश हुडला नजर आये और अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर लगतार वायरल हो रहा है कितने कुकार मिन के लोगा ने किया है यह यह देखिए कितनी लासों पर राज नी थी किया यहां कितनी लासों पर राज नी थी किया है तो दौसा के महवा में पेपर लीक मामले में इडी ने विधायक उंप्रकाश हुडला के जैपूर और महवा इस्थित अवास पर कारवाई की 12 गंटे तक यह कारवाई चली और पूश्ताज भी हुई है उंप्रकाश हुडला से महवा इस्थित होटेल में पूश्ताज की गई और उसके बाद जब उंप्रकाश हुडला होटेल से बाहां निकले तो उन्होंने एडी की कारवाई के पीछे किरोडिलाल मीना का हाथ बत है उनकी और से गाया है कि मीना साहब आज तक आपको चैलेंज नहीं किया है लेकिन आज खुला चैलेंज करता हूं की इडी के रेट कराने की तो मैवा से चुनाव लड़के दिखाओ उंप्रकाश हुडला हरा के भेजेगा ये बड़ी बाते उनकी और से की गई है और इडी की कारवाई को लेकर उनकी मीना को दोशी ठराते हुए महवास से चुनाव लड़ने के लिए ललका रहा है और यह उस वक्त का वीडियो आपके सामने हम रख रहे हैं जब एडी की रेट के बाद उडला बहार आये और उसके बाद वो ना केवल उन्होंने कि रोडिलाल मीना को ललका रहा बलकी कहा कि उनका ही हाते इसके पीछे और चैलेंज भी किया है कि आईए महवास से चुनाव लड़कर आप दिखाईए और यह भी उनके ओर से कहा गया कि अगर यह आरोप साबित होंगे तो वो आत्म हत्या कर लेंगे अगर यारूप साबित होते हैं तो वो आत्म हत्या कर लेंगे तो बारा गंटे तक एडी ने सर्च अभियान चलाया पूश्टाच भी यहाँ पर उप्रकाश उडला से की गई कि महुआ इस्थित उनके होटेल में पूश्टाच की गई है और उसके बाद की तस्विर आपने देखी क्या कहा गया उनके ओर से और फूट फूट कर रोते वे नजर आए हैं मेरे साथ मौजूद है लाइव देवेंद्र बारह घंटे पूश्टाच चली होटेल में ओम प्र का कह रहे हैं कि मीड़ा का हाथ है और नोने उन्हें ललकारते वे नजर आए हैं कि आईये महुआ सीट साब चुनाव लड़िये और बड़ी बाते भी उनके ओर से कही गई है जे बिलकुल मैं आपको बताना चाहूँगा कि बीचे दिन जो एडी की जो रेड थी वो दोसर जिले के महुआ मैं जो विदान समा उंपर का जो विदायक है उंपर का शुड़ला उनके बाभाई की होटल पर उनके पैट्रो पंपर के एस ताई निवास पर और निवास पर एडी की बालह घंच बारी चली है जिसके बाद इसी रेड के बाद उनके बाका शुड़ला उनको निकलते विदाते हैं और वो अपने उन्हें बताया कि वीडियो के जरीए के उन्हें ये बताया कि जो उनकी मा है उनने शेर पैदा किया है मेरे पास एक उर्पया नहीं मिला है कॉंग्रेस पार्टी ने जब कल प्रेस कॉंफरेंस के आपने देखा देवेंद्र मुख्यमंत्रेशों गयलोथ ने एडी की कारवाई को लेकर सवाल खड़े किये हैं दूसरी तरफ यहां पर हुडला ने यहां पर रोते वे नजर आए हैं उनका वीडियो लगतार वाईरल भी हो रहा है क्या लगता है कि आप उन्होंने यहां चुनाफ से पहले एक इमोशनल कार्ड खेल दिया पहले भी उम्रिताश हुला जूता पॉलिश करते वे नजर आए थे सब्ती बेस्ते वे नजर आए तो सोशल मीडिया पे जो रूते वी जो वीडियो वाईरल हो रहा है उसकंदर वो कहते भी नजर आ रहे है कि एडी की जो कारवाई है वो गलत कारवाई के ही है मेरे पास कुछ नहीं मिला है मेरे पास एक रुपय भी बरामत नहीं हुआ है साथ ही उनने अपनी जो के मा के ले लगते हुए उनने रोते वे जो पूट पूल रो रहे है उसको लेकर उन्होंने बयान ज़ता है कि मुझ्ट साथ ही जो डॉक्तर कड़ीलाल मीना है उन पर भ जो फिर मशीन किसलिए मंगाई गई थी वो देवेंद्र बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूँगा कि मंगाई थी लेकिन पेट्रो का जो पेमेंट था उसके लिए पैट्रो का ये मशीन आई थी लेकिन होटल पर किसलिए कोई मशीन नहीं आई थी जहां उम्रेकार कालवाई खतम होने के बाद उन्होंने ये वीडियो जारी किया है ठीक है ठीक है देविंद्र तमाम जानकारे देने के लिए आपको धन्यबाद